हेलो एवरीवन, Shivi Ki Rasoi में आप सबका स्वागत है। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करते सब लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं breadpizza की रेसिपी, जो बहुत ही जल्दी और बहुत ही आसानी से बन जाती। इसे बनाने में मुश्किल से 10 मिनट ही लगते हैं। अगर आपके बच्चे जिद कर रहे हैं पिज़्ज़ा खाने की तो आप इसे मिनटों में बना के उन्हें दे सकते हैं। और बहुत सारी सब्जियां इसमें डाल के, जो बच्चे नहीं खाते हैं सब्जियां, उनको आप पिज़्ज़ा के में डाल के सब्जियां खिला सकते हैं। तो सबसे पहले इसे बनाने के लिए हम क्या करेंगे, ब्रेड ले लेंगे, साथ में हम ले लेंगे सब्जियां। तो सब्जियों को हम बारीक कट कर लेते हैं। तो सब्जियों में हमने लिया capsicum, paneer, sweet corn, tomato और ऑनियन। तो इन सबको हमने बहुत ही बारीक कट कर लेके ले लिया है। साथ में चिली फ्लेक, ऑरिगानो और बटर। तो हम क्या करेंगे, इस बटर की जगह पे हमने लिया है देसी घी। आप इस जगह पे बटर का यूज़ कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पे देसी घी ले लिया है और इस तरह से आप इसमें चारों तरफ ब्रेड पे लगा सकते हैं। आप चाहें तो ब्रेड को टोस्ट करके, यानी एक साइड टोस्ट करके उसके ऊपर बटर लगा लेंगे। दूसरी साइड आप इसे नहीं टोस्ट करेंगे, नहीं उसको क्या करेंगे हम नीचे से सेकेंगे। तो दोनों साइड से अगर करेंगे तो जल जाएगा, इसलिए हम आप चाहें तो एक साइड ही इसे टोस्ट करके देसी घी लगा सकते हैं या फिर बटर। तो अब हम इसमें क्या करेंगे, अब हम इसमें डाल देंगे टमाटो केचप। आप चाहें तो सबसे पहले यहाँ पे पिज़्ज़ा सॉस डाल सकते हैं। हमने क्या किया, यहाँ नीचे हमने बट जो टमाटो केचप है उसे डाल दिया है। अब उसे हम इसे चारों तरफ लगा लेंगे। साथ में अब हम इसे क्या करेंगे, सारी सब्जियां इसमें रखेंगे। तो सब्जियां भी हमने बारीक कट कर ले लिया था। आप चाहें तो बड़ी भी सब्जियां कट करके ले सकते हैं। ब्रेड थी तो हमने इस हिसाब से बारीक सब्जियों को कट करके डाला था। तो सब इस तरह से हम capsicum, onion, tomato, sweet corn, paneer, इन सब चीज़ों को हम डाल देंगे। तो आप देखेंगे हमने इसमें सब सब्जियों को बारीक बारीक कट करके चारों तरफ से फैला दिया है। अब इसमें हम डालेंगे पनीर। तो पनीर के हमने छोटे टुकड़े किए हैं, आप चाहें तो बड़े टुकड़े भी कर सकते हैं। तो इस तरह से हम चारों तरफ इसे भी फैला देंगे। तो इस तरह से सारी सब्जियों को और पनीर को हमने इसमें फैला दिया। अब हम इसमें डालेंगे ऑरिगानो और चिली फ्लेक साथ में। तो इस तरह से उसे भी थोड़ा-थोड़ा डाल देंगे। तो इसे डालने के बाद में इसमें हम डालेंगे चाट मसाला, साथ में काली मिर्च पर जो पाउडर। तो काली मिर्च का पाउडर इसमें डालने से इसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा आ जाता है। साथ में अब हम इसमें डालेंगे और मोज़रेला चीज़। तो आप किसी भी तरीके का मोज़रेला चीज़ ऐड कर सकते हैं। आप स्लाइस भी यूज़ कर सकते हैं, चीज़ स्लाइस जो आती है वो भी डाल सकते हैं। हमने यहाँ पे मोज़रेला चीज़ डाला, इसके ऊपर हम डाल देंगे इसमें अमूल का जो चीज़ आता है वो डाल देंगे में घिस कर, यानी कद्दूकस करके। अब इसे डालने के बाद में अब हम इसके ऊपर एक और स्लाइस ब्रेड की डालेंगे। तो उससे क्या होता है, जो नीचे की जो नीचे स्लाइस है तो उसमें सारी सब्जियां आ जाएंगी और ऊपर वाले स्लाइस में हम इसमें डाले लगाएंगे सिर्फ इसमें चीज़, यानी बटर चीज़ और मोज़रेला, ये सब लगा के हम इसमें लाएंगे, जिससे देखने में ऊपर का जो है वो बच्चों को पता भी नहीं चलेगा कि नीचे सब्जियां पड़ी हैं।
तो अब इसके ऊपर हम क्या करेंगे, इसमें हम डाल देंगे पिज़्ज़ा सॉस। तो ऊपर हम बटर लगाने के बाद ब्रेड पे अब हम इसमें लगाएंगे पिज़्ज़ा सॉस। तो इस तरह से हमने सारी बटर पे पिज़्ज़ा सॉस लगा लिया। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ इसे like करें, share करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप पहली बार देख रहे हैं हमारे चैनल को तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो इस तरह से अब क्या करेंगे, सारे चीज़ जो हमने चीज़ लिया था अमूल का बटर जो भी, तो वो हम सारी चीज़ें लगा लेंगे। यानी तो आप यहाँ पे चीज़ स्लाइस का भी ऊपर यूज़ कर सकते हैं। तो हमने मोज़रेला चीज़ इसमें यूज़ कर लिया है, तो सारे मोज़रेला चीज़ इस पर डाल देंगे। साथ में अब क्या करेंगे, फिर से हम उसी चीज़ों को रिपीट करेंगे, जैसे चिली फ्लेक, ऑरिगेनो, काली मिर्च और चाट मसाला भी हमने थोड़ा सा इसमें डाला था। इस तरह से सारी चीज़ें डालने के बाद में आप चाहें तो इससे टमाटो केचप ऊपर से या मेयोनीज़ वगैरह भी डाल सकते हैं। तो फिर से अब वही सारी चीज़ें रिपीट करने के बाद में अब हम इसे रख लेंगे और जो बच की बची हुई सब्जियां जो थी उन्हें हम दूसरे पिज़्ज़ा में बनाने के लिए यूज़ कर लेंगे। तो इस तरह से सारी रखने के बाद में अब हम क्या करेंगे, एक तवा ले लेंगे, उसमें हम देसी घी डाल देंगे, जिससे कि नीचे का जो हमारा जो पिज़्ज़ा है वो जो ब्रेड है वो अच्छे से क्रिस्पी हो जाए, जैसे स्ट्रीट स्टाइल में हम इसे बनाएंगे इसलिए। तो अब इसमें हम क्या करेंगे, दो से तीन यानी तीन से या चार के आइस क्यूब डाल देंगे कटोरी में। उससे क्या होता है, जो आइस क्यूब जो मेल्ट होगी तो पिज़्ज़ा जो ब्रेड है वो जलेगा नहीं। वैसे क्या होता है, पाँच दस मिनट के बाद में जो ब्रेड है नीचे से वो जलने लगती है। तो इस तरह से हम जब आइस क्यूब रख देंगे साथ में तो वो वहाँ पे जब भाप बन बनेगी तो उससे क्या होता है, वो पिज़्ज़ा सॉस जो पिज़्ज़ा है यानी वो जलेगा नहीं। तो इस तरह से सारे रखने के बाद में आप चाहें तो ऊपर से इसे जो बटर यानी अमूल का जो चीज़ है उसे घिस सकते हैं या नहीं भी आप डाल सकते हैं, स्किप भी कर सकते हैं। तो इस जगह पे हमने पाँच मिनट बाद देखा है तो सारे चीज़ जो होती है मेल्ट होने लगी है। तो इसे फिर से हम ढककर दो दो से तीन मिनट बाद फिर से चेक कर लिया था हमने। तो इस तरह से हम क्या करेंगे, अब उसे निकाल लेंगे। साथ में हमने दूसरा जो चीज़ वो breadpizza बना के रखा था वो भी इसमें रख देंगे। तो आप देखेंगे इस पर हमने दूसरा भी पिज़्ज़ा जो बनाया था हमने, वो हमने एक ही लेयर ब्रेड का बनाया था, साथ में उसके ऊपर हमने मेयोनीज़ डाल दिया था। तो इस तरह से उसे भी दूसरा डाल देंगे। और जो बाउल हमने रखी थी उसमें जो आइस क्यूब था वो सारा मेल्ट हो गया था। तो अभी क्या करेंगे, उसमें हम फिर से आइस क्यूब डाल देंगे। उसकी थोड़ी छींटें गिर गई थी इसलिए हम क्या करेंगे, उसे चारों तरफ से हिला देंगे जिससे पानी जल जाए। अब इसमें फिर से बाउल में हमने वो जो आइस क्यूब है वो वापस से रख दिया है। अब जब तक वो पिज़्ज़ा बनेगा तब तक आप देख सकते हैं जो पिज़्ज़ा हमने बना के रखा था, पीछे की जो लेयर है इसमें ब्रेड की कितनी क्रिस्पी बनी है। अब आगे से भी जो सब्जी हमने वगैरह डाला था, चीज़ वगैरह, वो काफ़ी अच्छे से मेल्ट हो चुका है। अभी ये अब इसकी हम कटिंग कर लेते हैं। तो आप देखेंगे इस तरह से हमने इसे बना लिया, बहुत ही क्रिस्पी बना हुआ है। तो अब इसकी अगर आपके पास पिज़्ज़ा कटर है तो पिज़्ज़ा कटर से कट करें, नहीं तो आप नाइफ़ से भी कट कर सकते हैं। अब इसे अब हमने इसे क्या किया, कट कर लिया चाकू से।
तो अगर हमने इसे ऐसे ही कट कर लिया, चार पीसेस किए हैं, आप चाहें तो दो पीसेस भी कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारे अभी गर्म है इसलिए हम आराम से कट करेंगे, नहीं तो हाथ जल जाएंगे, क्योंकि जो चीज़ होती है वो काफ़ी गर्म होती है, हाथ में जल भी सकते हैं। तो इस तरह से हमने चारों तरफ से कट कर लिया। आप चाहें तो इसे दो स्लाइस में भी कट कर सके रख सकते हैं। तो बिल्कुल एकदम स्ट्रीट स्टाइल में बना हुआ है। नीचे सारी सब्जियां आप देख सकते हैं, कितनी सारी सब्जियां दिख रही हैं, अच्छा लग रहा है देखने में। अब इसे हम सर्व कर सकते हैं। तो इस तरह से हम कट करके प्लेट में रख लेंगे। अब प्लेट में रखने के बाद में इसके ऊपर हम डालेंगे जो हमने बट अमूल का जो चीज़ लिया था वो हम इसमें डालेंगे। तो वो डालने के बाद में आप इसे क्या छोटी भूख, छोटी छोटी भूखों पे आप इसे लगा सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। जैसे आपको हल्की भूख लगी है तो आप इसे बना के खा सकते हैं। तो हमने क्या किया, इसे टमाटो केचप के साथ सर्व किया है। आप चाहें तो इसे हरी चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। लीजिए हमारे ये pizza, bread pizza sauce, bread यानी ब्रेड पिज़्ज़ा बनके रेडी हो चुका है एकदम स्ट्रीट स्टाइल में। तो देख सकते हैं, इसे आप सर्व करें।